प्राइल लिंक प्रॉपर्टी डेवलपर्स लिमिटेट गुवा की रियल एस्टेट और डेवलपर कमपनी हैं जो अप्टा पहला प्रोजेक्ट रायपुर में लॉंच करने जा रही है दो बीएच के अमे आथ माले का ये आवास ये प्रोजेक्ट बासट फ्लेट के साथ लावांडी में बन रहा है जिसका सहां फीसदी कंस्ट्रक्शन का काम पूरा हो चुका है लोगों के लिए रेडी फ्लेट तैयार किये गए हैं प्रीमियम बजट में आधुनेक फ्रीवल शेली की सारी जरुवतें प्रोजेक्ट पूरा करता है फानेंस की स्वीधा मुहया करानी के लिए कमपनी में तीन बड़ी बैंकों के साथ टायप कर लिया है मैनेजिंग डिरेक्टर प्रकास जालन ने बताया कि नया और पुरानी राइपूर के बीच ये प्रोजेक्ट वबन प्रकार की जीवन शेली को पूरा करता है उन्होंने कहा कि सारकाराजप्रक सोच लेकर हमने राइपूर में अपना प्रोजेक्ट लाँच किया है हम राइपूर में हमारा पहला प्रोजेक्ट लाँच कर रहे हैं तो इसी के लिए हमने प्रेस कांसेंस बला कि सब को बताया कि हमारा ये प्रोजेक्ट है हम गोवा से कोवा के डेवलपर्स हैं और राइपूर में अभी हमने टू बेडरूम का बजट हाउजिन का फर्स प्रोजेक्ट लाउंच किया है देखिए स्वीधाय तो मैं यहां पर देख रहा हूं कि प्राइस अभी डेवलपर्स स्वीधाय तो सभी दे रहे हैं हम लोगों की प्रोजेक्ट में दो विशेस ख्यासता है मैं बोल सकता हूं कि भी एक तो हमारे जो आठो के आठो फ्लाइट है एक तल्ले में सब वास्तू अनुरूब बने हुए है जो हम बोलते हैं कि जिसके अंदर में बेसिक कोई वास्तू का दोश नहीं है नेगेटिव प यूज नहीं करते हैं क्योंकि लोग थोड़ी सारी चीजे अमेरिटीज नीची होती है तो कोई उपर जाना नहीं चाहता है तीसरा है कि एक बजट हाउजिंग प्रोजेक्ट में भी हमने एक स्ट्रेचर लिफ्ट का प्रोविजन किया है जो यूजली लोग इस सेक्टर में नहीं करते हैं देखिए हमने अच्छी बैंक को दो तिन बैंकों से टाइप किया जैसे HDFC है, Access Bank है, SSBI है, यह तीनों काफी चल रही है और सुईदा में इसमें प्रदान मंत्री की जो आवाज योजना है इसका भी लाब मिलेगा और डॉकुमेंट हमारे क्लियर है तो आल्मो में लाउंच करने जा रही है तो भी अचके में आठ माले का यह आवासी प्रोजेक्ट बासच फ्लेट के साथ अलाबानी में बढ़ रहा है जिसका सहाथ फीसदी कंस्ट्रक्शन काम पूरा हो चुका है लोगों के लिए रैडी फ्लेट तैयार की गए हैं प्रीमियम बजट प्रकाश जालान ने बताया कि नया और पुराने रैडी पूर की बीच यह प्रोजेक्ट विभन प्रकार की जीवन शेली को पूरा करता है उन्होंने कहा कि सकारात्मक सोच लेकर हमने रैडी पूर में अपना प्रोजेक्ट लाउंच किया है